आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिकाम हैरोत्रा शुरुवात करते हैं प्राइम उत्तर प्रदेश की प्रदान मंत्री नरीद रमोदी ने लखना उस्तित इंद्रा गांधि प्रतिश्ठान में यूपी इन्वेस्टर सम्मिट की ग्राउंड ब्रेकिंग सर्मनी का उद्गाटन किया इस मौके पर उनके साथ सेम्योग यादितिनाथ और केंद्रे रक्षव मंत्री राजनाथ सिंग भी मौजूद रहे उद्गाटन के बाद प्रदान मंत्री ने आई जीपी में प्रदर्शनी देखी उन्होंने ओडी ओपी के उतपादों का भी जाहसा लिया इस दोरान उद्योग पती गौतम अडानी ने सत्तर हजार करोड रुपए निवेश का वादा किया है वहीं आदिति बिल्ला ग्रुप के अद्याक्ष कुमार मंगलम बिल्ला ने भी प्रदेश में चौलिस हजार करोड के निवेश का ऐलान किया है इस खबर पे मैंस अद्याद बाचीत के लिए समधाता नितिन जुड़ चुके है नितिन बड़े निवेश की योजना बनाई गई है और द्योग पती गौतम अडानी ने सत्तर हजार करोड तो वहीं आदिति बिल्ला ग्रुप की तरफ से चालिस हजार करोड का बादा किया गया है बड़ा निवेश आ रहा है कुल असी हजार करोड का निवेश आ रहा है उत्तर प्रदेश में किस तरह से देखते हैं जिस उपलक्ष में आज ये कारिकरम किया गया था और जिस जो प्रमुक चीजे थी उत्तर प्रदेश में उद्योगों की संभावनाओं को लेकर के जिस लिए इन उद्योग पतियों को उत्तर प्रदेश में बुलाया गया था लगबग वो सभी कारगर सिद्ध होई हैं कई ऐसे बड़े उद्योग पति इस पूरे कारिकरम में शिरकत करने पहुंचे थे जिसमें सब्सेहम नाम हैं गौताम अडानी का जिन्होंने साथ तोर पर जिक्र किया कि हमें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी योगी अधितनात और देश के प्रधान मंतरी नरेंद मोदी पर पूरा भरोसा है और यह दोनों एक डबल इंजन की तरह सरकार चला रहे हैं और कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में भी युवाओं को बहुत बहतर जो आने वाले दिनों में जो जो प्लगधियां हैं वह मिल सकती हैं अगर वह बहतर तरीके से उत्तर प्रदेश के विका 30 लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा इसके अलावा अगर हम देखे तो कुमार बंगलं भी इसकारिक्रा में मौझूद हैं कुमार मंगलं ने विससाफ तोर पर उत्तर प्रदेश के युवाओं को और यूग परिवरतन जैसी बाते कहीं उन्होंने कहा कि उत्तर प्रद उन्होंने कई और नई योजनाओं के बारे में बताया और उन्होंने साब तोर पर इस चीज का भी जिक्र किया कि हम शिक्षा के छेत्र में और स्कूलों की शंकला में लगातार बहतर काम कर रहे हैं और उसमें हम आगे बढ़ते जा रहे हैं इसके अलावा ग्राउंड ब्रेकिंग सेरमेनी के अगर बात करी जाए तो साब तोर पर कई और बड़े नाम पूरे कारेक्रम में मौजूद हैं गौता मदानी ने कई सारी प्रमुक बाते कहीं लेकिन हीरा नंदानी के अगर बात करी जाए तो उन्होंने भी साब तोर पर कहा कि पहले जितने लोग देश-प्रदेश में डाटा सेंटर या फिर जो इलेक्ट्रोनिक एक्विप्मेंट्स है या फिर इन चीजों से जुड़े हुए नई थे उनको और बढ़ावा देने की कोशिश हमारी तरफ से रहेगी और हर साल हम हजार करोड का जो निवेश है वो बलहार है और तेजी से हम उत्तर प्रदेश और देश साथ मिलकर कि उत्तर प्रदेश में कैसे निवेश करके यवाओं को रोजगार देना है यह पर इस ठितीयों को और बैतर करना है उस पर पूरा प्रकाश Love पूरा जो फोकस है वो हमारा रहेगा कारिग्रम में रक्षा मंतरी राजना सिंग भी मौझूद थे उन्होंने भी उत्तर प्रदेश के मुख्रमंतरी योगी अदितनाथ और उत्तर प्रदेश में संभावनों के बारे में काफी कुछ कहा जितने भी जो उद्योग पती आए थे उनका सब्सक्राइब ने काम किया है और पहले कि क्या इसpected प्रदेश को कैसे लड़कर के बैतर किया गया उसके बारे में बताया उन्होंने सभी निवेश्चों का काफी शुक्रीया दा किया उन्होंने कहा कि पहले किस तरह से जो पहली की डो ग्रांड ब्रेकिंग सेरेंडी है उ उस सिंगल विंडियो सिस्टम से कही ना कहीं जो वैफारी है और जो उद्योग पती है या फिर जो उद्योग से जुड़ना चाहते हैं और जो युवा हैं उन सब को एक दर्वाजे से रास्ता मिल रहा है कि कैसे वो उत्तर प्रदेश के विकास में जुड़ करके अपना आका क्युवाओं को हमारा जो लक्ष है इस कारिक्रम के जरीए रोजगार देने की बात उन्होंने कही है और इसके बाद अगर हम बताएं तो प्रदान मंतरी नरिंद मोदी ने भी साफ तोर पर कई चीजों का जिक्र किया उन्होंने कहा कि पहले उत्तर प्रदेश में कानुन व प्रदान मंतरी नरेंन मोदी बन निकल lige उत्र उत्रा अला मार्स कॉलेज के मैदान में वहाँ पर अब से थोडी देर में यहां से प्लाई करे करेंगा और वह अब कंपूर के लिए आगे के तरफ प्रस्तान करेंगे इनको जमीन भी मिल जाती है और जो प्रक्रिया है वो शिरू हो जाती है यानि कि सुगम है यहाँ पर इनवेस्ट करना इस और भी ध्यान केंद्र तक किया गया है इसके बारे में क्या कहेंगे प्रदानमंद्री नररिन मोदी अपनी सरकार की केंद्र सरकार की और प्रदेश सरकार की योजनाओं के बारे में बता रहे थे और चाहे है और वीऊपी के जरीए चोटे वैपार हो या फिर बड़े वैपार हो की बात अगर करी जाए तो इसमें साब तोर पर प्रधान मंत्री नरेद मोधी की तरफ से कहा गया है कि 40 बिलियन डॉरल का जो वह भारत में आया है जो कि इसके पहले कभी नहीं आया था और यह एक तरह का रिकॉर्ड है और आज भारत ग्लोबल रिटेल ग्रोथ में दूसरे नंबर पर पहुंच गया है जो कि अपने में एक बहुत बड़े उपलबधी है भारत के लिए इसके लावा यह समय हमको एक इच्छा रहे करके काम करना है प्रयास करन ऐसी बात कि इस सबके बीच में अपने के जरीर रास्ट पMore सका मझस देने की पूरी कोशिश कर रहा है और उसमें रहावरा वन नेशनी अ जिएवा ग्रिड इसके लावा वन नेशन वन मोबिलिटी कार्ड और उन्होंने कहा कि वन नेशन वन राशन कार्ड के प्रयास से हमारी जो ठोस इसपस्ट नीथिया है जो इसपस्ट योजनाए है उनका जो कृरियानवन है उनको जनता तक पहुंचाने का अलाब है या फिर वैपारिय कैसे देना है कैसे जो काम है उसे आसान करना है इन सारी बिंदूों के जरीए वो कापी आसान होता है युवाओं को रोजगार मिल रहा है निवेश को निवेश करने के लिए और वन ट्रिलियन की अर्थविबस्था बनाने का लक्ष लेके चले है तो क्या इस तीसरे तो इससे कितनी सबलता मिलने वाली है सियम योगी के तीसरे एक जिस तरह से ये ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी करी है और जो दूसरा कारिकाल है तो उसमें कितना योगदान रहेगा इस निवेश का देखे 80,000 करोड का टार्गेट लेकर के इस कारिकरम का शुभारम करवाया गया था लेकिन अब जो पताए जा रहा है जो पॉइंट्स निकल कर सामने आ रहे है ये पता चला कि करीब 3,000,000 करोड से भी जादा का जो निवेश है इस बार इस ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी के कोविड आ गया दो साल वहाँ पर कुछ नहीं है लेकिन इस बार फिर से सरकार की तरफ से प्रमकुबलब्दियां जो हैं वो हासिल हुई है और इसके अलावा अगर हम आपको बताएं शिखा तो लगातार सरकार की तरफ से कई एहम जो कदम उठाए जा रहे हैं चाहे उनकी योजनाओं सहे हो गया हो या फिर इस तरह के युवाओं को जो मुख धारा से जोड़ करके रोजगार देने की बात हो जो की अपना खुद का वैपार करना चाहते हैं ओडी ओपी का जिक्र प्रधान मंतरी नरिंद मोदी और मुख मंतरी योगिया जितनात की तरफ से किया गया, MSME सेक्टर का जिक्र किया गया, उन्होंने कहा कि किस तरह से जो युवा है, वो MSME सेक्टर से जुड़ रहा है और लगातार अपने अपने जिलों में अपना अपना जो उसका उद्योग है, उसे बहतर करने की कोशिश कर रहा है, तो इस तरह के प्रमुक बिंदों पर चर्चा होई है, और कहीं ना कहीं आज इस तरह से देखा जा रहा है कि जो वन ट्रिलियन एकॉनिमी की बात लगातार मुक्षमंतरी योग्या दिसनात की तरफ से कही गई है, उन्होंने इस बात का जिक्र किया है कि हम बड़े पहमाने पर उत्तर प्रदेश में कई सारे यो रखी गई है, जब निवेशकों ने उत्तर प्रदेश में खुले मंज से कहा कि वो कितना कितना निवेश उत्तर प्रदेश में करने वाले हैं। असष्ठान में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमणी हूई, निवेशक शिखर सम्मेलन का ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमणी में विभूति खंड की इंटरनेट प्रदाता कमपनी केबल कॉम नेटवर्क प्राइवेट लिमिटेड ने इस कारिकरम के लिए वाइफाई की सुव जारूता से दिया गया है और जबकि इस बारे में जौनकारी देते हुए महाप्रमंधक विकास मिश्रा ने कहा कि केबल कॉम कंपनी ने पहले भी यूपी सरकार के कई प्रोचेक्ट्स में इंटरनेट की सुविधा प्रदान की है और एक केबल कॉम कंपनी के निर्देशक अरीजीत पांडा जी हम ऐसा तजुड़ चुके हैं जिन से हम जानेंगे कि जिस तरह से उन्होंने अभी तक सरकारी कामों में अपनी महत्मूर भूमिका निभाई है तो अभी तक का सफर कैसा रहा है आपका बहुत बहुत स्वागत है प्राइम टीवी में तो जिस तरह से आपनी एहम भूमिका निभाई है सरकार के काम में अपनी कंपनी का जो सायोग दिया है उसके बारे में जानकारी चाहेंगे सबसे पहले जब दन्यवाद आपको कि आप लोगों को जैसे इंफोमिशन मिला अप्राइम टीवीग जैसे इंफोमिशन मिला तो उन्होंने भी हमारे काम को सराया तो बहुत पहले भी उत्तर प्रदेश और सेंटर्म गॉर्मेंट के काफी सारे प्रोजेक्ट कर चुके हैं यहां पर हम पंद्रा दिनों से हमारी टीम बहुत मैंनज कर रही है और पूरा वाइसाई और नेट्वर्किंग का काम हमें मिला है और अभी जैसे आपने देखा होगा के मोधी जी का पूरा वेडियो स्ट्रीमिंग और वहां पे जितने भी उद्योग पती थे उनका वाइसाई वो सारा पुछ हमारे इंटरनेट के तूप सुचारूरूप से दिया गया है तो जिस तरह से इस वक्त बहुत सारी नेट्वर्किंग कंपनिया है लेकिन आपको चुना गया है तो यह अपके लिए कितना चैलेंजिंग था क्योंकि कोई भी गॉर्मेंट का काम होता है वो असान नही एक छोटी सी भी गलती बहुत भारी पड़ सकती है लेकिन आपने आपकी कंपनी ने सफलता पूर्वा किस टास्क को पूरा किया है कितना चैलेंजिंग रहा है जी चैलेंजिंग मतलब हम लोग पहले से ही ऐसे प्रोजेक्स काभी किये हुए है पहले भी डिफेंस एक्पो जो कि बहुत बड़ इवेंट था वहां पर बहुत इंटरनेशनल गेस इंवेश्टर्स आई हुए थे वहां पर हम लोग ने किया हुए हम लोग ने काफी जगत पर वाईसे प्रोजेक्स ओ अलेडि किया हुए है उनडवतेवली कंपटिशन तो हैंपटिशन तो हमेंसा रह काम को हम लोगों ने बड़े अच्छे से कर लिया और यहीं हम करते रहते हैं इस वक्त नेटवर्क और वाई-फाई बहुत जरूरी हो गया है आम जीवन में इनसान की एक एहम जरूरत बन गया है और जिस तरह से आज एक एहम बड़ा कारेक्रम था उस बीच आप क्या कहना देना चाहेंगे कि जो जरूरत है उसको कैसे पूरा कर रहे हैं और किन किन चुनावतों को सामना कर ते कु कि चैलेंगs बहुत रहते हैं हर फील्ड में रहते हैं वड़ाए लेकिन इस वास जो लेट वाई-ट अच्छी नेट वर्क सर्वीं से पुद कराना कितना जरूरी ह जैसे आपने अभी इवेंट देखा, ये पूरा लाइव स्ट्रीमिंग हुआ, ये इंटरनेट के माध्यम से हुआ, इंटरनेट आख के डिरेट पे एक नेसेसिटी बन गई है, आप OTT सर्विसेस देख रहे हैं, न्यूस देख रहे हैं, कहीं भी मोबाईल के तू, आप इंट जैसे हम बड़े-बड़े OEM, जैसे सिस्को, हुआवे और तमाम गंपनीज, वेंडर कंपनीज, उनके हम एकुपमेंट लगाते हैं, तो सुदट, आपको फॉल्टी चीजे ना मिले, आपको अच्छी स्पीड मिले, और हर ग्रहत को हम खुश करने के लिए उनके, उसी हिसा हम लोग, हमारा जो मेजर फोकरस है, वो वाइ-फाइ करने के लिए आपको अच्छे एकुपमेंट जैसे की कुछ बड़े-बड़े OEMs, आजकल स्पीड का जैसे हाई स्पीड का जमाना है, और हाई स्पीड देंगे तभी आपकी स्ट्रीमिंग प्रपर हो पाईगी, तो उ आपकी आप देखेंगे, तो इंटरनेट का जो यूज है, आज अठटर करोड लोगों तक इंटरनेट पहुंच चुका है, और वो जैसे सबकार का स्टेप रहा है, कि इंटरनेट हर जगा पहुंचने के लिए एक वो डिसेंटरलेज कर रहे हैं किजों को, वो डिसेंटरले पोलिटी फोकस दे के बड़े कस्टमर्स, बड़े प्रोजेक्ट करने का सफलता रूप से करने का काम किया है। अब इस चीज़ को कैसे बैलन्स किया जाएगा, क्योंकि पहले इसका रेट तो जादा था, लेकिन आज की समय में यूज़ जादा है, कोरोना काल में प्रॉपर सबसे जादा नेटवर्क का यूज़ किया गया, लोग वर फ्रम होम करने लगे, तो सबसे जादा यूज़ इ पर इसमें गवर्मेंट का जो अभी फोकस है, वो घर घर इंटरनेट पहुचाना वो भी रुगाल इंडिया पे पहुचाना, मतलब आप इतना बड़ा देश में हम उत्तर प्रदेश की बात करे हैं, तो इतने बड़े प्रदेश में हर गाओं में इंटरनेट पहुचाना, वो भी हाइस्पीड डाटा के साथ, इसलिए गवर्मेंट ना अल्रेडी ऑप्तिकल साइवर का कर दिया है, लेकिन हमारा क्या काम रहेगा अब इसको एक नेक्स लेवल तक लेके जाना है, तो इसलिए भी गवर्मेंट के तरफ से एक और चीजे होनी चाहिए, जिसमें गव होना की है, जो जैसे हमारे इंटरनेट प्रोवाइडर कंपनीज हैं, उस पे ज्यादा लोड ना है और सब्सक्रेवर को वो कम पैसे में सहीं कीजे दे पाएं, जो बिलकुल, बहुत बाशुक्रिया हम ऐसा जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए इसा ख़वर पे हमा ऐसा केबल कॉम कंपनी के निर्देशय का अरिजित पांडा जी जुड़े थे जिन्नोंने बताया कि किस तरह से वो स्मूद इंटरनेट सर्वसेज प्रोवाइड कर रहे हैं अपने कस्टमर्स को और आज जो थर्ड ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी थी, उसमें भी इने म मीडिया पर तेजी से वारल हो रहा है, उसमें देखा जा सकता है कि गंभीर हालत में एक मरीज उसके परीजन हत्ठेले पर लेकर अस्पताल पहुंसते हैं, परीजनों ने बताया कि काफी दिनों से मरीज बुखार से ग्रसित था, वहीं इस मामले पर चिकितस अधिकारी आनन्द किशोर का कहना है कि मरीज को प्रात्मिक उपचार दे दिया गया है, जिसके बाद उसे गंभीर हालत में जुला अस्पताल के लिए रफर कर दिया गया है। प्रशासन द्वारा बहुत से काम किये जाते हैं, लेकिन महिलाओं के साथ प्रशासन द्वारा बहुत से काम किये जाते हैं। प्रशासन द्वारा अपनाई जाने वाला लचीला व्यवहा सरकार की नीतियों को फेल करता हुआ नजर आ रहा है। दरसल पूरा मामला 2020 थाना गांधी पार्क का है जहां लॉगडाउन के समय एक गुट का ट्रक पकड़ा गया था। जिसकी कवरिज महिला पत्रकार द्वारा की ज़ा रही थी। जल्द से जल्द गिरफतार करने की बाद भी कहीं। कोड में विचाल दीन हैं बारेंटर निकले हुए हैं उसके बाब जूर्द भी वो मेरे सयोगें को मेरे को मेरे हस्मेंट को सबको बाकाईदा अलिगरण में भारते किसान यूनियन सेना के जल्द अधिकारी को अपनी समस्याओं को लेकर ग्यापन सौपआ ज़स्में किसानों नी अपनी समस्याओं को बताते हुए कहां कि किसानों को आएदिन बिजली पानी के claro किस्याओं से परिशान होना पड़ता है अधिकतर किसान बैंकों से कर्ज लेकर खेती करते हैं इतना ही नहीं सिच्वाई विभाक से लेकर बिजली विभाक के अधिकारियों की और से किसानों को किसी न किसी बात को लेकर परिशान किया जाता है कि कि अगया हैं हमारे सब्ड़कों से लेकर जैसे हमारे नेताओं के ऊपर स्याई भेखना उस लोगों पर गोली चलवाना जिस्तरकार की नीटी लग रही है हम लोगों को अकर ऐसा नहीं है तो इन लोगों के खिलाब कारवाई की जा इन लोगों को जिल बेजा जाए प्राइम टीवी के पत्रकार को धमकी दी है दरसल पूरा मामला जगदीशपूर कोत्वाली छेतर कहे जहां दलित से मतस्पालन के लिए जमीन को लेकर गाओं के ही युवक ने इकरार नामा करा कर इस्तमाल किया था बेनामे की आहट मिलते ही दलित इस्थानी कोत्वाली में तहरीर देनी पहुचा लेकिन शिकायत दर्ज करने के बज़ाई कोत्वाल ने अभधर भाश्र का प्रयोग करते हुए उससे डाट कर भगा दिया इसमाम्य में आरोपी की तरफ से पीड़ित को लगतार धमकी दी जा रही है और इकरार नामा कैंसल करने से भी मना किया जा रहा है तरफ से बाद में हमसे कहीं चलो इसाथिर खाना है तो उसके बाद हम इनके घर गए घर जाने के बाद ये हम हमारे उपद दावा बोल देन तो हमका लाते से घुचा से घर पामारे ने के साले कफर ना लिखी हो के अट अप्ट अब लिखाएंगे बैए बैए नामने तो कोतवाल की दबंगई देखने को मिली है जहां प्राइम टीवी ने कुस दिन पहले इस ख़बर को भी चलाय था और इस ख़बर को चलाने के बाद बॉक लाए कोतवाल ने अब प्राइम टीवी के पत्रकार को धंकी दी है पूरा मामला जुगदीशफुर कोतवाली का है दलित से मतसपालन के लिए जमीन को लेकर गाउं के ही वकने इकरार नामा किया था और अब इस मामले में पुलिस ने एक्शन नहीं लिया है तो जिसके बाद पु कर दो कि अमेठी जिले के जगदीशपूर कोतवाली का मामला है जहां पर एक पीडिस है पीडिस का कान पीडिस ने जो हमको बयान दिया हमने अपने बयान के आदार पर हमने उस चैनल पर अपने जीव चैनल पर चल वहीं पे जब उनोंहें देखा की खबर चल लाई है तो कोटवाल था बोखला गया और बोखला हट में उन्होंने मुझे फोन किया और कहा कि आप यह सही नहीं कर रहे हैं और यह आप द्वारा फरजी खबर बना रहे हैं तो कि और भी न्यूज चैनलों में और पेपर में यह खबर प्रकाशित हुई है वो मुझे उल्टा जी तो इ जी मैं बिल्कूल बता दू कि वह काफी समय से जब अहीं साथ हमें जो आपनी पैट जमा चुक एह हैं पीडिस ने अभी भी पीडिस का अभी तक F.I.R. दर्ज नहीं हुआ, पीडिस के साथ न्याई नहीं हुआ, पीडिस अभी भी उसका रोरो कर बुरा हाल है. जी, तो जो पीडित है, वो कितने दिनों पुलिस के चखकर काट रहा है, कब से न्याई के गोहार लगा रहा है, जी, मैं आपको बिल्कुल बता दूँँ, ये जगदीशपुर का वही कोटवाली है, जो आए दिन यहां पे तुर्कियों में बना रहता है, और तक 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 जगदीशपुर कोटवाली से न्याई नहीं मिल पाया है. और दबंगो ने जमीन पर कबजा करके फसल बो दिया, वहीं SDM और तहसीलदार के नहीं मिलने से ग्रामीड वापस चले गए और इस अफसर पर ग्राम प्रधान लक्षमी देवी के साथ गाओं के बड़ी संख्या में लोग भी उपस्तित रहे. पर सासन की तरफ से क्या कदम उठा जा रहा है? पीट करने का आरोप लगाया है, जिसका लाइब वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हो रहा है. आपको बता दे कि इससे पहले जब ये मामला थाना पहुचा था, तो पूर्व मेयर ने दोनों पक्षों को बैठा कर समझोता कराया था, लेकिन उसके बावजूद महिला को फि आपने इसकी कंप्लेंट कहां कहां करी है? इसके घरवाले कहते हैं काम खूलेंगे. जब उसका विरोध किया गया, तो उसके साथ मारपीट की दबंगों ने और जैश्री राम के नारे भी लगवाए. उन्हें बुलाया था, उन्हें फोर्ण कर गया, उनके सामने इनारे भी लगवाए थे. तो वहाँ पर कुछ हिंदू रक्स्तादल के लड़के आए, उन्हें इनका नाम वागएरा पूछा, और नाम पूछने के बाद में इनके साथ में मारपीट करी, इन्हें जब मना करा, तो लड़की के साथ में छेड़ खानी की गई, उसके साथ में पत्तामीजी करनी कोशि गाजयबाद से प्रवीन पूरी जानकारी चाहेंगे मामले की? उनके जुड़े उनसे जुड़े लोग बता जाते हैं, जिस तरह से उन उस बच्चे से और उस लड़की पे, कही न गई एक समुधाय विचेश का नाम सुनते ही, वो लोग उनके उपर मारपीट कर देते हैं, मारपी इस तरह से की जाती है कि आप तफिरों में भी सकते हैं कि उस लड़के के पूरी पीच के उपर जिस तरह से पूरे लाल के निसान है, कि किस तरह से लागी गंडे से पीटा गया, लाग गूसर तो कहीं ना कहीं, एक कानून विवस्था पे सवाल ये निसान कड़ा होता है, कि आखीर योगी राच के अंदर में, कि इस तरह के जो वेस्ट ने को बिली तूर ने विस तरह से अपनी चिकायक पो लेकर वो थाने भी गया कहीं चौकी दिया तो तो कहीं नहीं उसके मामले को आना खानी करते वह उस मामली की लेकित नहीं ली गई तो फिरी तकासपर दे ये भी चाहना है उन्होंने एक वहां के जो कॉंग्रिस क तो कहीं न कहीं ये मामला काफी संग्यान में आया है पुलिस के तो कहीं न कहीं इस तो किसी तरह से कारवाई नहीं की जा रही है। को सील करते हुए होटल मालिक को गिराफतार का लिया है वहें समामले पर बलिया के सिटी मजिस्ट्रेट प्रदीप कुमार ने बताया कि पुलिस को जानकारी मिली के होटल में अवैद कारे किये जा रहे थे। उसके बाद पुलिस होटल पहुंची और कमरों की जाच शिरू की तो होटल के अंदर पाँच पुरुष और पाँच महिला आप पत्ती जोनक सिटी में मिले। महिला और पुरुष बंद कमरों में पाए गए। उसके बाद पाँच महिला और पाँच पुरुष को अपत्ती जनक हालत में रंगे हातों पकड़ा है बलिया से ये खबर सामने आ रही है। अखिलेश सूत्रों के हवाले से जब खबर मिली पुलिस को तो उसके बाद पुलिस ने जब जाच करी तो पाँच महिला पाँच पुरुष मिले हैं। तो क्या सिर्फ इसी होटल में कारेवाई की गई या असपास के बाकी होटलों पे भी छापे मारी की गई। जी आपको बताते हैं। अब दो होटलों पे करवाई हुई है और जो कि बिना रेश्टेशन के चल बहते हैं। और उसमें अवैस तरीके से अनेतिक कारिये चल रहा था। यहीं के कोई एक समाज से भी थे जो उच्या थिकारियों तक शिकाइद की और शिकाइद पे शियूस मजिस्टेट और यहां थे प्रिसी स्कृपाथिन ने तीम गठित करके और उन छापामारी की जिसमें समाम पांच जोड़े भरा मत हुए। अखलेश इन लोगों और साती होटल पे क्या कुछ कारिवाई की जाएगी अब। उत्तरप्रदेश और उत्त्राखेंड के बॉर्डर से कुछ ही दूरी पर ठाकुर्दु आरा थाना चेत्र में एक बड़ा हाथसा हो गया है। दरसल एक अनियंत्रत ट्रैक्टर ट्रॉली और एलपीजी सिलेंडर के भरे ट्रक की आमने सामने टकर हो गई और जिसमें 19 लोग घायल हो गए है। जबकि तीन लोगों की मौत हो गई है जिसमें 9 लोगों को प्रात्मिक उपचार के बाद डिस्चार्ज कर दिया गया जबकि 10 लोगों को उत्राखंड के काशिप पर रेफर कर दिया गया है। जबकि त्रेक्टर ट्रोली में कालू से एक दरगाह बढ़ती है जश्पूर के पास जश्पूर से थोड़ा आगे। वहाँ से आ रहे थे एक ट्रेक्टर ट्रोली में 35-40 लोग होंगे और सामने से एक ट्रक LPG सिलेंडर से भरावा था उससे आपस में टकर हो गई। जिसमें काफी लोग घायल होएं, घायलों की संख्या का भी चीच से पता नहीं है, तीन पैस्वल्टी हुई है, मेल, फीमेल और इस इस सिलेंडर से भरे ट्रक की आमने सामने भेडनत हो गई है, जिसमें 19 लोग घायल हो गई हैं, तीन लोगों की मौत हो गई है, इस खबर पे हमारे साथ मुरादबाद से समधाता शारुक जोड़ चुके हैं, शारुक किस जगह पे हुआ ये हादसा? जो, बहुत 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 शुक्री है, मासा जुड़ने के लिए तमाम जानकारी के लिए इस खबर पर मैंसे समधाता शारुक हुसान जुड़ेते मुरादबाद से. अलिगर्थाना महुआ खेड़ा के धनी पूरिमंडी परिसर में दो पक्षों के बीच विवाद हो गया. मताय जो आ रहा है कि मीडिया कर्मी मुकेश गुपता अपनी दोस्तों के साथ बाते कर रहे थे इसी दोरान वहाँ कोछ लोग आए जिनके साथ मुकेश का विवाद हो गया. जिसके बाद विवाद इस हद तक बढ़ गया कि दूसरे पक्षों ने मुकेश को गोली मार दी. जिसके बाद पेट में गोली लगने से पत्रकार मुकेश कम्भी रूप से घायल हो गया जिनको इलाज के लिए जे एन मैडिकल कॉलेज में भरती कराया गया है. अलिगर के था ना अकबराबाद छेतर के गाउं में ग्राम प्रधान रजट कुमार अपनी बाइक से गाउं धौरी से अकबराबाद बाज़ार जो रहे थे. इसी दोरान गाउं के कुछ युवकों ने शराब के नशे में धुत होकर विज़ाई गड़ चराहे के पास प्रधान के लिए अपश्रब्दों का प्रयोग करते हुए गाली गलोच की. और जब उन्होंने गालीों का विरोध किया तो युवकों ने ग्राम प्रधान पर फारिंग करते हुए मौके से फरार हो गए. जिसके बाद ग्राम प्रधान ने थाना अकबराबाद में मुकर्मादर्ज कराते हुए पलिस से सुरक्षा की गुहार लगाई है. अपने मिठाई लेने के लिए मैंने अपनी बाइक रोग ही है. अब ये पीचे से फिर आगे महां पर. इन्होंने वहां पर आगे फिर मुस्ते बात्तमीजी करने लगे हैं. मैंने बाइया मैं कोछ नहीं कही रहा हूं तुमसे बाइया तुम जाओ दारू कि हुए औरे कि तुको ने कि इस देर में तो बहुत दूसरा तमाज्चा ने काल आगे ग open दो पहले y espaço किया हैं मैं वहां से नकला फिर दूसरा फायर हुआ है रास्ते में अस्पताल के और अकरावाद थाने के बीच में परसादन के बस में ये चाहता हूँ उन पर कारवाई हो और मेरी भी मदायू में हरियारा के गुडगाओं से थाना इसलाम नगर में आई एक युवती को उसके ही प्रेमी ने गोली मार कर घायल अवस्था में उसे छोड़ कर फरार हो गया पलिस के मताबक अमेठी की एक युवती सेलून संचालक के साथ करीब डेर साल से लिव इन रिलेशन्शिप में रह रही थी इस दौरान युवती को उसके शादी शुदा होने की जानकारी हुई जिसके बाद दोनों के बीच कहा सुनी हुई और जब युवती मौके से जाने लगी तो आरोपी ने उस पर फायर जोग दिया जिसके बाद युवती ने पुलिस को इस मामले की जौनकारी दियो और पुलिस ने युवती को इलाज के लिए भरती करा दिया कि अम् Sophia शेप्स की में बुछ फंस तीं नाम का लड़का ऑख जिशान नाम का लड़का आया औरो मैंसे भूने जा रहे ह।ø हम दो ख़ंए जा रहे रहाए हैं मुलब खाना भीना खाने गार है आने आद पर रहे तक हैम भी अटाने का बार नहीं महिले ह। पिर बाल में आने के बाद यहां पिर उन लोगोंने ऐसे कर दे हैं। कवीदर अपने चचेरे भाई के साथ एक्जैम दे कर वापस लोट रहा था। तभी ग्राम नाहर धेर के पास कई लोगोंने दोनों पर धारदार हतियार से हमला कर दिया। बदायों में शाते लोटेरों के होसले बुलंद दिखाई दे रहे हैं और हजारों की लोट को बाइक सवार बदमाशों ने अंजाम दे दिया है। बता दे की बेटी की शादी के लिए पिता बैंक से पैसे निकालने जो रहा था और इसी दौरान बदमाश 49,000 रुपए लूट कर फरार हो गए। कहा जा रहा है कि कुछ दिन पहले भी बदमाशों ने एक महिला से 68,000 रुपए की लूट की थी। प्राइम उत्तर प्रदेश में फिल हालिता ही देश दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीवी। आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार प्राइम टीवी।